जय हिंद दोस्तों, मैं जेपी चौधरी और आप देख रहे हैं YouTube channel service to saving guide. Service to saving guide में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आप रेलवे कर्मचारी हैं तो आपने देखा भी होगा और सुना भी होगा कि जब किसी रेलवे कर्मचारी के खिलाफ किसी भी तरह के गंभीर आरोप लगते हैं तो इस केस में डिपार्टमेंट उस कर्मचारी को निलंबित कर देती है, यानी कि सस्पेंड कर देती है। और यह suspension rule five railway servant discipline and appeal rule उन्नीस सौ अड़सठ के तहत किया जाता है। और suspension क्या होता है, यानी कि निलंबन क्या होता है, निलंबन कितने तरह का होता है और किन परिस्थितियों में सरकारी कर्मचारी को निलंबित किया जाता है और किन परिस्थितियों में वह कर्मचारी खुद ब खुद निलंबित माने जाते हैं, जिसे आप डीम्ड suspension कहते हैं। इससे संबंधित पूरी जानकारी मैंने इससे पहले के वीडियो में आपको दिया है। अगर और जानना चाहते हैं तो उस वीडियो को एक बार ज़रूर देखें और यह समझें कि सामान्य यानी कि नॉर्मल suspension क्या होता है और डीम्ड suspension क्या होता है। इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि जब उस कर्मचारी को सस्पेंड किया जाता है, यानी कि जब आपको सस्पेंड किया जाता है तो आपको कितने समय तक निलंबित रखा जा सकता है, कितने समय के बाद निलंबन का Review करना ज़रूरी होता है, यानी कि समीक्षा करना ज़रूरी होता है, या फिर कितने समय के बाद आपके निलंबन को रिवोक किया जा सकता है, निरस्त किया जा सकता है, और एक बार में निलंबन को कितने समय तक के लिए बढ़ाया जा सकता है। तो ये सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने जा रहा हूँ, इसीलिए आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। तो दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मेरा एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप यह चैनल फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो आप इसे अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आइए देखते हैं कि इससे संबंधित नियम क्या कहता है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं सब रूल फाइव ए, यानी कि rule five sub rule five A railway servant discipline and appeal rule उन्नीस सौ अड़सठ। अब इसमें देखिए कि जब किसी कर्मचारी को कहता है कि जब किसी कर्मचारी को सस्पेंड किया जाता है या डीम्ड suspension होता है तो दोनों ही केस में वह कर्मचारी निलंबित रहेंगे, यानी कि निलंबित ही रहेंगे जब तक कि उनके suspension को, उनके निलंबन को परिवर्तित नहीं कर दिया जाता या फिर निलंबन को रिवोक नहीं कर दिया जाता, यानी कि निरस्त नहीं कर दिया जाता, तब तक वह रेलवे कर्मचारी suspension में रहेंगे, यानी कि निलंबित रहेंगे। तो एक बात तो क्लियर है कि निलंबन को निरस्त करने के लिए ऑर्डर देना जरूरी होता है, यानी कि जिस अधिकारी ने सस्पेंड किया है वही अधिकारी या फिर उससे ऊपर के अधिकारी इसको परिवर्तित कर सकते हैं या जो निलंबन का आदेश है उसको निरस्त कर सकते हैं और उस कर्मचारी को री इंस्टेट सर्विस में कर सकते हैं। लेकिन आपके मन में प्रश्न उठ रहा होगा, क्या अनिश्चित काल के लिए रखा जा सकता है? तो आगे मैं आपको Review के बारे में भी बताऊंगा और कब तक रखा जा सकता है ये भी मैं आपको बताने जा रहा हूं। इसका बी देखिए, ये बी जो रूल है ये कह रहा है कि जब किसी रेलवे कर्मचारी को सस्पेंड किया जाता है या फिर उस रेलवे कर्मचारी का डीम्ड suspension होता है, तो दोनों ही केस में suspension के दौरान उस रेलवे कर्मचारी के खिलाफ अगर डिसिप्लिनरी एक्शन शुरू किया जाता है, और डिसिप्लिनरी एक्शन खास करके होता है चार्जशीट देना या फिर इंक्वायरी शुरू करना, तो इसी को कहते हैं डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग। तो उस कर्मचारी के खिलाफ डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग शुरू की जाती है तो जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है यानी जिन्होंने सस्पेंड किया है वो ये ऑर्डर दे सकते हैं कि इस कर्मचारी को तब तक निलंबित रखा जाए या निलंबित रखा जाएगा जब तक इस उस कर्मचारी के खिलाफ जो डिसिप्लिनरी एक्शन यानी कि अनुशासनात्मक कार्रवाई शुरू की गई है वह कंक्लूड नहीं हो जाता, यानी कि वह खत्म नहीं हो जाता है। और इसके लिए जो डिसिप्लिनरी अथॉरिटी है ऑर्डर पास करेंगे और उसमें रीजन भी लिखेंगे कि क्यों डिसिप्लिनरी एक्शन खत्म होने तक उस कर्मचारी को निलंबित रखा जाए, तो इससे संबंधित रीजन भी उसमें दर्ज करेंगे। तो दूसरी बात यह है कि थ्रू आउट यानी कि जब तक डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग चलती रहेगी तब तक उस कर्मचारी को सस्पेंड रखा जा सकता है। तो दोस्तों क्लॉज सी को देखिए कि क्लॉज सी के हिसाब से जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है यानी कि सक्षम प्राधिकारी हैं, यानी कि जिस प्राधिकारी ने उस कर्मचारी को निलंबित किया है वह जब भी चाहें यानी कि किसी भी वक्त suspension के आदेश को परिवर्तित कर सकते हैं या उसे रिवोक कर सकते हैं, यानी कि वापस ले सकते हैं और suspension के ऑर्डर को रद्द कर सकते हैं। यही काम उनसे हायर अथॉरिटी भी कर सकते हैं। दोनों में से कोई भी चाहे तो किसी भी वक्त निलंबन में परिवर्तन कर सकते हैं या निलंबन के आदेश को वापस ले सकते हैं। जैसा कि आपने क्लॉज बी में देखा है कि जब कर्मचारी को निलंबित किया जाता है तो सक्षम प्राधिकारी चाहे तो उस कर्मचारी को तब तक निलंबित रख रख सकता है जब तक उस कर्मचारी के खिलाफ जो अनुशासनात्मक कार्रवाई चल रही है वह खत्म नहीं हो जाता, पूरा नहीं हो जाता। लेकिन बीच में भी अगर ज़रूरत होती है निलंबन को वापस लेने की तो यह काम सक्षम प्राधिकारी या फिर उनसे हायर अथॉरिटी कभी भी कर सकते हैं अगर उनको लगता है कि और ज़्यादा समय तक निलंबित रखने से कोई फ़ायदा नहीं है। अब सब रूल सिक्स, सब रूल सिक्स देखिए, यानी कि कब suspension को Review करना जरूरी होता है कि जो निलंबन का आदेश होता है, जो शुरू में निलंबन का आदेश जारी किया जाता है उन सिर्फ नब्बे दिनों तक के लिए ही प्रभावी होता है।
और 90 दिन के बाद वह आदेश वैध नहीं होता है। तो इसका मतलब क्या है कि 90 दिन के बाद suspension ऑर्डर को वापस ले लिया जाएगा? तो दोस्तों ऐसा नहीं है। इसके लिए एक review committee बनाना ज़रूरी होता है और ये review committee 90 दिन से पहले ही बनाई जाती है और review committee का जो रिकमेंडेशन होता है उसके आधार पर आपके अपॉइंटिंग अथॉरिटी या फिर डिसिप्लिनरी अथॉरिटी ये डिसीजन लेते हैं कि सस्पेंस उस कर्मचारी को आगे निलंबित रखा जाए या suspension ऑर्डर को वापस लिया जाए। अब इसके लिए आप ये सब रूल सेवन देख सकते हैं कि उसके रिकमेंडेशन के आधार पर ही ये फैसला कॉम्पिटेंट अथॉरिटी लेते हैं कि उस कर्मचारी के जो suspension है उसको एक्सटेंड किया जाए, यानी कि उसको एक्सटेंड किया जाए या फिर उसको रिवोक किया जाए। और ये सब फैसला नब्बे दिन पूरा होने से पहले लेना पड़ता है। अगर वो फैसला नहीं लेते हैं तो नब्बे दिन के बाद, यानी कि नब्बे दिन पूरा हो जाने पर वह suspension ऑर्डर खुद ही निरस्त हो जाता है और उस कर्मचारी का जो निलंबन है वो भी ख़त्म हो जाता है। ये इसलिए ये सब काम पहले ही करना पड़ता है, नब्बे दिन के भीतर ही, सस्पेंड करने के नब्बे दिन के भीतर ही। और आगे भी फिर suspension यानी कि जितने दिनों के लिए एक्सटेंड किया गया है तो उसके भीतर ही ये फैसला लेना पड़ता है कि suspension को ख़त्म किया जाए या फिर आगे बढ़ाया जाए। अगर आगे बढ़ाने की बात होती है तो अनिश्चित काल के लिए एक बार suspension को नहीं बढ़ाया जा सकता है, यानी कि एक बार में जो suspension है उसको मैक्सिमम 180 दिन तक के लिए बढ़ाया जा सकता है, यानी कि छः महीने तक के लिए बढ़ाया जा सकता है। एक बार में इससे ज़्यादा समय के लिए suspension को नहीं बढ़ाया जा सकता है। और आगे और ज़रूरत होती है तो 180 दिन पूरा होने से पहले ही फिर review committee बनाई जाएगी और review committee के रिकमेंडेशन के हिसाब से जो डिसिप्लिनरी अथॉरिटी है, कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है, वो डिसीजन लेंगे कि उस कर्मचारी के निलंबन को वापस लिया जाए या फिर आगे जारी रखा जाए। तो दोस्तों यही है suspension review रिवोकेशन से संबंधित नियम और मुझे पूरा विश्वास है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, जानकारी अच्छी लगी होगी और वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें। यह वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।